Hello and welcome back friends to trading with Rohan. Friends, आज हम सीखने वाले हैं Breakout Strategy. ये Breakout Strategy क्या होती है और इसमें किस तरह से ट्रेड किया जाता है। तो फ्रेंड्स, अक्सर लोग नहीं पता चल पाता है कि Breakout हुआ है कि नहीं, या लोगों को कंफ्यूजन होता है कि यहाँ पे मुझे एंट्री लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। तो इस वीडियो में हम पूरा एंट्री एग्जिट एसएल क्या होगा, आपको Breakout stocks कैसे पता लगेंगे, मैं आपको इंडिकेटर्स भी दूंगा, मैं आपको स्क्रीनर्स भी देने वाला हूं ताकि आपकी सब प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल जाए। तो वीडियो पूरा आप अंत तक जरूर देखिए। तो चलिए फ्रेंड्स, Breakout Strategy क्या होता है। फ्रेंड्स, Breakout Strategy में क्या होता है कि प्राइस एक, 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 एक एक्शन में मूव होते रहता है इस तरह से। फिर क्या होता है, जब ये अपसाइड ब्रेक देता है, this is called a breakout point. यहाँ पे आपको एक Breakout मिला है, तो हम ये पॉइंट को आइडेंटिफाई करेंगे और यहाँ पे हम अपना ट्रेड लेंगे। तो वो किस तरह से लेंगे वो आगे हम वीडियो में देखने वाले हैं। चलिए friends, check for the support and resistance before entering the level. तो फ्रेंड्स क्या होता है, ये Resistance लेवल है, ये आर Resistance है और ये एस तुम्हारा Support है। तो आपको हमेशा जब भी Breakout Strategy में ट्रेड करते हो तो Support and Resistance को मार्क करके चलना है ताकि आपको पता चले कि इस वक्त Breakout और या फिर यहाँ पे एक Support लेवल बनता हुआ दिख रहा है। फ्रेंड्स नेक्स्ट है, whenever there is a breakout look for increasing volume. देखिए फ्रेंड्स क्या होता है, जब भी आप कैंडल्स बनते हैं इस तरह से और यहाँ से समझ लीजिए Breakout होता है और बहुत सारे ग्रीन कैंडल्स बनते जाते हैं, तो फ्रेंड्स यहाँ पे Volume देखना है आपको। What is volume bar saying, volume क्या बोल रहा है, यहाँ पे Volume किस तरह से बन रहा है, it is a decreasing volume या फिर it is a increasing volume. देखिए फ्रेंड्स, जब भी आप इन बड़ा Breakout होता है तो क्या होता है कि Volume इंक्रीज होता है क्योंकि बड़ा पैसा लगता है। तो Breakout में कभी भी देखोगे तो बड़ा पैसा लगता है क्योंकि बड़े प्लेयर्स बाय करते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि Volume किस तरह से इंक्रीज हो रहा है या डिक्रीज हो रहा है। तो Volume भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है यहाँ पे। Then technical traders often use chart patterns. देखिए फ्रेंड्स, अक्सर लोग सब अलग-अलग तरह के पैटर्न यूज करते हैं। देखिए ये एक हो गया कप एंड हैंडल पैटर्न, ये कप एंड हैंडल, ये कप है और ये उसका हैंडल है। यहाँ से Breakout देगा तो अपवर्ड। फिर होता है एक फ्लैग एंड पोल पैटर्न, इस तरह से होता है, इस Range में रहता है, देन Breakout देता है। Then there is called range breakout, range में रहता है, इस तरह से चलता है, देन Breakout. कभी का ट्रायंगल, सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न इस तरह से होता है, फिर Breakout मिलता है। तो ये पैटर्न्स आपको आइडेंटिफाई करने आने चाहिए चार्ट्स पे। तो ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, ये आपको प्रैक्टिस करने से पता चल जाएगा। फ्रेंड्स, एंड इंपॉर्टेंट पार्ट, इस वीडियो से आप क्या सीखने वाले हो, तो फ्रेंड्स मैं आपको ऐसे सब पैटर्न्स और इंडिकेटर्स और स्क्रीनर दूंगा जिससे आपको पोटेंशियल स्टॉक में Breakout होगा नहीं ये पता लग जाएगा। और जब पता लग जाएगा उस पे कि, किस तरह से ट्रेड करना है ये मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूं। तो ये वीडियो को स्किप मत कीजिए, पूरे सेशन को देखिए किस तरह से वर्कआउट हो रहा है। चलिए फ्रेंड्स, अब हम देखेंगे लाइव trading किस तरह से हो रहा है। चलिए फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स, ये मेरी यूट्यूब की चैनल है, अगर आप इसे नहीं सब्सक्राइब किए तो क्विकली सब्सक्राइब कीजिए। और यहाँ पे देखिए मेरे Telegram Channel की लिंक भी मेंशन की हुई है। अगर आप मेरे लर्निंग ग्रुप का पार्ट बनना चाहते हैं तो मेरी Telegram Channel को भी सब्सक्राइब कीजिए। और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट वीडियो है, यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि ये एक फेक Breakout वाला वीडियो है, तो ये वीडियो ज़रूर देखिए क्योंकि इससे पता चलेगा कि यहाँ पे फेक Breakout किस तरह से होता है। एंड देन आप ये जो वीडियो कंटिन्यू चल रहा है आप इसे भी कंटिन्यू करके देख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं कुछ पैटर्न्स। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मैंने आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने कुछ मैनुअल ऑलरेडी स्टॉक्स डाल के रखे। तो फ्रेंड्स इसमें दो तरह के आप trading कर सकते हैं, यानी कि आप एक सिलेक्टेड स्टॉक में पैटर्न्स को ढूंढ के Breakout Trading कर सकते हो, या ये मुझे ये पांच स्टॉक में ही करना है या ये आठ स्टॉक में करना है। तो इस तरह से आप मैनुअली स्टॉक को सिलेक्ट कर लीजिए आठ दस और उस हिसाब से ही trading कीजिए, उसी स्टॉक में कीजिए जहां जब भी आपको Breakout दिखता है। या फिर आप क्या कर सकते हो, आप एक Screener बना सकते हो, आप Screener बना के उसमें trade कर, जैसे कि अभी मैं एग्जांपल दिखा रहा हूँ यहाँ पे इन्फी, आप इन्फी में देख रहे हो, यहाँ पे देखिए, ये देखिए यहाँ पे एक Resistance जोन पे आ गया है, यहाँ से पोटेंशियल Breakout होने के कतार पर है। अगर यहाँ से पोटेंशियल Breakout होता है देन हमको अपवर्ड लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। जैसे हम रिलायंस में देखेंगे, चलिए रिलायंस में देखते हैं मैनुअल चार्ट पे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं अपने हिसाब से कुछ वीकली Resistance लाइंस प्लॉट करते रहता हूँ, तो यहाँ पे पोटेंशियल Breakout मुझे नहीं दिख रहा है। Then H D F C bank में देखते हैं, या ये देखिए फ्रेंड्स ये मैंने ऐसे ही ड्रॉ करके रखे हैं, आप इसे इग्नोर कर सकते हो। तो आप देख सकते हो, देखिए ये यहाँ पे देखिए ये एक पोटेंशियल Breakout जोन पे है। अगर ये यहाँ से Breakout देता है तो देन हमको हायर लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। अभी देखिए 1296 लेवल के अराउंड है और यहाँ पे देखिए 1312 पे एक फोर आवर का Resistance दिख रहा है, ये फोर आवर के चार्ट पे Resistance है। तो आप इस तरह से Resistance को मार्क कर सकते हो। देखिए अगर क्या होगा, मंडे को कैंडल इस तरह से बनता है यहाँ पे और देन अपसाइड जाता है, तो आप इसे Resistance मान करके यहाँ पे अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो। एसएल क्या कर सकते हो, SL is nothing but the swing low, swing low को आप एसएल मान के आगे बढ़ सकते हो। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप trading कीजिए तो आपको पता चलेगा कि क्या पोटेंशियल Breakout है, क्या यहाँ पे Resistance मिल रहा है। ये मैंने मैनुअली आइडेंटिफाई किया स्टॉक। देखिए हिंदुस्तान लीवर में मुझे कहीं पोटेंशियल Breakout नहीं दिख रहा है एंड um, यहाँ पे भी एशियन पेंट्स में भी नहीं दिख रहा। अगर ये लेवल को क्रॉस करता है तो यहाँ पे Breakout मिल सकता है। तो ये मैनुअली हो गया, अभी मैं मैनुअली फाइंड कर रहा हूँ, मैं मैनुअली स्टॉक्स को सिलेक्ट किया हूँ। अब हम जाएंगे स्क्रीनर्स पे। स्क्रीनर्स पे फ्रेंड्स ये इंटरेस्टिंग पार्ट है, इसे आप ध्यान से देखिए। ये Screener बनाया हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैंने कुछ कंडीशंस डाले हैं 15 मिनट टाइम फ्रेम पे, क्योंकि हम इंट्राडे लेवल पे करने वाले। ये देखिए हम इंट्राडे स्टॉक्स पे Breakout देख रहे हैं या कहीं Resistance जोन दिख रहा है या नहीं। तो हम जब हम फायर करते हैं एक क्वेरी को तो यहाँ पे हमको दिख रहा है डेल्टा कॉर्प। तो हम चलिए देखते हैं डेल्टा कॉर्प पे।
फ्रेंड्स आप जब भी ये सब करते हो तो आपको एक डेली टाइम फ्रेम में देखिए क्या हो रहा है। डेली टाइम फ्रेम के बाद आप 15 मिनट्स टाइम फ्रेम पे trade कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक पोटेंशियल Breakout Resistance जोन दिख रहा है। अगर ये जोन को Breakout देता है देन हमको एक बड़ा सा trade यहाँ पे देखने को मिल सकता है। फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट पार्ट, जैसे मैंने आपको बताया था, ये देखिए यहाँ पे बहुत सारे Volume कैंडल्स हैं, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, तो Volume कैंडल्स के साथ ये अपसाइड जा रहा है। अगर मंडे को कैंडल यहाँ से Breakout देता है देन हमको इसमें अच्छा मूव मिल सकता है। तो आप trade किस तरह से करेंगे? तो फ्रेंड्स इसमें क्या होगा, मान लीजिए कैंडल इस तरह से बन रहा है यहाँ पे, एंड वेरी नेक्स्ट कैंडल अगर ये अपसाइड जाता है दैट मीन्स हम यहाँ पे एंट्री ले लेंगे। हमारा एसएल क्या होगा, swing low, swing low would be our SL. और यहाँ से आप 10 पॉइंट, 15 पॉइंट्स या depending upon your risk to reward ratio आप trade कर सकते हो। चलिए फ्रेंड्स और एक स्टॉक देखते हैं जो हमारे Screener में आया था, H A L, that is Hindustan Aeronautics. अब फ्रेंड्स ये तो मैंने आपको मैनुअल बता दिया, तो मैंने आपको बताया था मेरे पास एक Indicator भी है, तो मैंने इसको क्लिक कर दिया। आप देख सकते हो जैसे क्लिक किया ये मुझे बता देता है Support कहाँ है, Resistance कहाँ है। अब देख रही है कितना काम आसान होगा। अब यहाँ पे देख लीजिए, ये Resistance हुआ करता था, यहाँ पे देखिए Breakout दे दिया है। अगर कल कोई भी कैंडल यहाँ पे बनती है देन आप इसमें trade ले सकते हो, या फिर आप इस Resistance को जोन मान करके अपसाइड भी trade ले, ले सकते हो। तो अब रिस्क टू रिवार्ड रेशियो भी देखिए फ्रेंड्स इस तरह से होगा। यहाँ पे देखिए काफ़ी अच्छा पॉइंट है, सिक्स टू सेवन रुपीज़ का प्रॉफिट रेशियो है यहाँ पे, अ, तकरीबन सेवन रुपीज़ का प्रॉफिट रेशियो है। अगर कोई भी कैंडल यहाँ पे बनती है एंड स्विंग लो बनाती है then your risk would be somewhere around 87, आपका पाँच रुपये, तीन से चार रुपये का रिस्क करेगा and reward would be somewhere around eight to nine rupees. तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे इसने बता दिया कि यहाँ पे Resistance है, पॉसिबिलिटी है कि यहाँ से स्टॉक नीचे आ सकता है। अगर यहाँ से Breakout मिलता है तो आप यहाँ से यहाँ से trade लीजिए, इतना, इतने पॉइंट्स के लिए trade ले लीजिए। चलिए अब नेक्स्ट स्टॉक देखते हैं। नेक्स्ट स्टॉक कौन सा है, Hindustan Aeronautics, that is H A L. अब हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स में क्या हो रहा है ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमको पता चल चुका है, यहाँ पे एक Resistance जोन बनता हुआ दिख रहा है देखिए, और इस Resistance जोन को इसने क्रॉस कर दिया है। और एक देखते हैं, ये देखिए जैसे और एक भी Resistance जोन है यहाँ पे, ये देखिए ये लेवल्स, मैं ये लेवल्स को ड्रॉ करके दिखाऊंगा आपको। ये देखिए अब ये यही वही जोन में आके रुक गया है। अब देखिए मंडे को क्या होगा, अगर मंडे को कोई भी कैंडल इसके अबव क्लोज होती है दैट मीन्स हमको यहाँ से पोटेंशियल Breakout बनता हुआ दिख रहा है, तो हम इसमें trade ले सकते हैं। तो आपको फ्रेंड्स इस तरह से देना है कि एक फॉलोअप कैंडल आनी चाहिए विथ Volume. ये देख रहे हो यहाँ पे Volume बनता हुआ दिख रहा है, that means which is a good indication that stock में मोमेंटम बिल्ट अप। यहाँ पे और ग्रीन कैंडल्स आते हैं देन आप इसमें trade कर सकते हो। तो friends 15 minutes time frame is very important to find out the breakout. देखिए ये कितना आसान कर देता है काम आपका, यहाँ पे बता देता है Resistance है, इसके ऊपर आया तो ही बाय करो।
चलिए फ्रेंड्स और एक और दो एग्जांपल देखते हैं। एमआरएफ काफ़ी सिक्सटी एट थाउजेंड का काफ़ी हाई वैल्यू का शेयर है, सब इसमें ट्रेड नहीं करते। तो फ्रेंड्स अपोलो हॉस्पिटल देखते हैं। फ्रेंड्स और एक इंपॉर्टेंट बात, ये फ्यूचर सेगमेंट पे है, अगर आप इसे कैश करोगे तो कैश में भी आपको स्टॉक्स मिल सकते हैं। जैसे मैंने रन किया, देखिए यहाँ पे आ गया अरियंत, फीएम इंडस्ट्रीज देखते हैं। चलिए F I E M, FIAM industries को देखते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स इसमें पोटेंशियल Breakout ऑलरेडी आ चुका है, तो आप मंडे को इसमें चाहिए तो ट्रेड कर सकते हो। किस तरह से, देखिए फ्रेंड्स ये आपका Resistance लेवल था, यहाँ पे भी देखिए ये भी Resistance लेवल था, इसको भी स्टॉक ने Breakout कर दिया है। अब क्या होगा, और यहाँ पे नीचे देखिए वॉल्यूम्स भी काफ़ी इंक्रीज हो चुके हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो वॉल्यूम्स काफ़ी इंक्रीज हो गए, ये लेवल पे भी देखिए। अब जब वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रहे हैं तो प्राइस भी अपसाइड जा रहा है। अब मंडे को कैंडल कोई भी इस तरह से बनता हुआ दिख रहा है तो आप एंट्री ले लीजिए। रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो क्या रहेगा, swing low would be your SL. आप वन इज टू टू का रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो ले सकते हो। अगर एक रुपया डाला है तो दो रुपये का प्रॉफिट आप एक्सपेक्ट कर सकते हो ऐसे ट्रेड्स में, when there is a good volume. और आपको मार्केट सेंटिमेंट्स को भी देखना होगा। चलिए फ्रेंड्स और एक मैं एग्जांपल देता हूँ। आप देखिए जितना ज़्यादा एग्जाम्पल देखोगे तो उतना ज़्यादा आपको अच्छी तरह से पता लग पाएगा। अब देखिए अपार इंडस्ट्रीज़ है एंड वाबैग भी है। चलिए देखते हैं अपार इंडस्ट्रीज। अपार इंडस्ट्रीज में गए, ये देखिए फ्रेंड्स आपको कुछ नहीं करना पड़ा, आपको कुछ भी नहीं करना पड़ा, इसने बता दिया कि यहाँ पे Breakout हो सकता है, पोटेंशियल Breakout. अब क्या होगा फ्रेंड्स, प्राइस ऐसे गया, ये इस तरह से भी आ सकता है। So you have to wait for a breakout. देखिए यहाँ पे Volume अच्छा है, यहाँ पे भी देख सकते हो ये मूव के बाद यहाँ पे देखिए Volume काफ़ी अच्छा बना हुआ है, विच शोज यहाँ पे स्ट्रेंथ है। यहाँ पे थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग हुई, देन अगेन ये अपसाइड के मूव के लिए रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड्स अगर कल मंडे को इस तरह से कैंडल फिर से बनता है, देन फॉलो अप कैंडल पे हम अपने ट्रेड को एग्जीक्यूट करेंगे। S L would be somewhere around swing low and target would be one is to two. तो इस तरह से आप अपने टारगेट और स्टॉप लॉस को पहले से सेट करके रखिए। अभी आज ये मैं सैटरडे को वीडियो बना रहा हूँ, मुझे पता लग चुका है कि मेरा अगर Breakout हुआ तो मेरा यहाँ पे स्विंग लो पे एसएल होगा, मेरा टारगेट क्या रहेगा, मेरा ये टारगेट हो सकता है या मेरा ये टारगेट हो सकता है वन इज टू टू या one is to one. Initial stage पे आप वन इज टू वन का ही ट्रेड कर, कर लीजिए। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ स्टॉक्स। अब एक लास्ट स्टॉक देख लेते हैं, वाबैग था राइट, तो वाबैग पे चलते हैं। ये देखिए वाबैग आ गया। अब देखिए फ्रेंड्स वाबैग में एक बड़े कैंडल्स बने हैं, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे बड़े कैंडल्स बने हैं, तो इसमें पोटेंशियल Breakout ऑलरेडी आ चुका है। आप देख सकते हो यहाँ पे this was the resistance level, आप देख सकते हो यहाँ पे Resistance लेवल था, ये वाला, ये वाले Resistance लेवल को इस कैंडल ने ब्रेक किया। Now this is the follow up candle which is a green candle with increase in volume. अब शायद मंडे को अगर मार्केट सेंटिमेंट्स अच्छे रहे then we can expect a possible to touch over here. हम पॉसिब-, हम पॉसिबिलिटी लगा सकते हैं। देखिए कोई भी प्रेडिक्शन है ये, आप मार्केट को प्रेडिक्ट करते हो, आपको पता नहीं होगा कि यही होने वाला है, ये स्टॉक को यहीं से Breakout नहीं फ्रेंड, मार्केट नीचे खुला तो ये शायद नीचे भी चले जाए। This does not gives a surety that market अब नीचे खुला तो स्टॉक भी अप जाएगा। No friends, it all depends on market sentiments किस तरह से। बट यहाँ से ऑलरेडी Breakout मिल चुका है, अगर आप कल यहाँ पे trade लेते हो तो आपको ये पॉइंट पे एग्जिट कर देना है, क्योंकि यहाँ पे एक पॉसिबल Resistance लेवल हमको बनता हुआ दिख रहा है। इस Resistance को तो इसने ब्रेक कर दिया, देखिए यहाँ पे Resistance बना, यहाँ पे भी Resistance बना, then we had a breakdown, support मिला, Support के बाद यहाँ पे Breakout दिया and then we moved upward. तो फ्रेंड इस तरह से आप Breakout और ट्रेंडिंग देखिए, आपको मैंने दोनों चीज़ प्रोवाइड कर दी है, आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे रन करके बटन को क्लिक करना है। स्टॉक्स पॉसिबल आ गए, स्टॉक्स के बाद आप इसमें आ जाइए, ये दोनों Indicator, ये Indicator, ये Screener और ये Indicator, दोनों के दोनों मैं अपने Telegram Channel में पोस्ट करने वाला हूँ। तो आप Telegram Channel के वहाँ से आप ये दोनों Indicator और, अ, Screener दोनों को दोनों वहाँ से आप ले सकते हो और अपने स्क्रीन में ऐड कर लीजिए, ये आपको हेल्प कर देंगे। तो मेरी Telegram Channel को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए वहाँ पे। तो फ्रेंड्स ये देखिए आपको पॉसिबिलिटी पता चल चुकी है कि किस तरह से trade लेना है, किस तरह से हमारा एंट्री रहेगा, किस तरह से हमारा एग्जिट रहेगा और पॉसिबल हमारा रिस्क टू रिवार्ड रेशियो भी क्या रहेगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से कुछ सीखने मिला रहेगा। और इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स यहाँ पे ये है कि Resistance को देखिए, Support को देखिए और Volume को देखिए, और candle follow up candle should be a green candle. Follow up अगर एक Breakout का ग्रीन कैंडल बन रहा है कि नहीं वो भी आपको ध्यान रखना होगा। अगर आप ये बेसिक्स 3 से 4 चीज़ों को देख रहे हैं तो आपको ईजिली इसमें पैसा बनता हुआ दिखेगा। एंड I am sure आप इसे बैक टेस्टिंग कीजिए लाइव मार्केट्स में। देखिए फ्रेंड्स, कहना आसान है यहाँ पे कि यहाँ से Breakout दिया और आपको वन इस टू वन मिलेगा, नहीं फ्रेंड्स, आप अपने खुद से प्रैक्टिस कीजिए। जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आपको, आपको इसके ऊपर भरोसा नहीं आएगा। तो डू प्रैक्टिस, पेपर trade कीजिए और जब आपको कॉन्फिडेंस आता है तब रियल ट्रेड्स लीजिए। उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ से वीडियो से कुछ सीखने मिला होगा। अगर सीखने मिला है तो मेरी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को भी शेयर कीजिए। Thank you friends for watching trading with rohan Raj.